Hello everyone, welcome back to Organised Learning channel. अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें। तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं directorate of education GNCT of Delhi की तरफ से मिशन मैथमेटिक्स class 10 के लिए 26 नवंबर 2022 का क्वेश्चन ऑफ द डे। तो क्या क्वेश्चन हमें दिया गया है, हमें किसकी वैल्यू फाइंड करनी है, sine square 30 degree into cos square 45 degree plus 4 into tan square 30 degree plus half sine square 90 degree plus one by eight cot square 60 degree. तो हमें ये जो वैल्यू है इसकी, ये जो आ, हमें इक्वेशन दी गई है इसकी हमें वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो देखते हैं इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे। तो इस क्वेश्चन का सोल्यूशन हम कैसे करेंगे, हमें क्या फाइंड आउट करना है, sine square 30 degree into cos square 45 degree plus 4 into tan square 30 degree plus half into sine square 90 degree plus one by eight into cot square 60 degree. तो इन वैल्यूज़ को सॉल्व करने के लिए हम पहले एक टेबल देख लेते हैं और उस टेबल को हमें क्या करना पड़ेगा, याद करना पड़ेगा। तो क्या वैल्यू दी गई है हमें, हमें ये जो साइन, ये जो जितने भी हमारे पास ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस हैं इनकी कुछ एंगल्स पे कुछ वैल्यूज़ हमारे पास स्पेसिफाइड है। जैसे कि हमें 0 degree, 30 degree, 45 degree, 60 degree और 90 डिग्री पर दी गई है। Sine theta, cos theta, tan theta, cosec theta, sec theta और कॉट थीटा की वैल्यू। तो हम देख लेते हैं, जैसे साइन 0 कितना होता है, 0 ही होता है। साइन 30 वन बाई टू होता है, साइन 45 वन बाई रूट टू होता है, sine 60 root three by two और साइन 91। अगर आप सिर्फ इस साइन की वैल्यूज भी अगर आप याद कर लेते हैं तो हम कॉस थीटा और टेन थीटा की बहुत इजीली याद कर सकते हैं। कैसे, जो साइन 0 होगा वो बिल्कुल उल्टा हो जाएगा, वो कॉस की 90 वाली वैल्यू हो जाएगी, और जो साइन 90 वाली वैल्यू होगी यानी कि जो 1 है वो कॉस 0 की वैल्यू हो जाएगी। और इसके अलावा जो साइन 45 और कॉस 45 दोनों क्या होंगे, इक्वल होंगे, यानी कि वन बाई रूट टू और वन बाई रूट टू, ठीक है। और जो साइन 30 की वैल्यू है वो अब कॉस 60 की, यानी कि one by two one by two, और जो कॉस 60 की वैल्यू है वो साइन सिक्स थर्टी की वैल्यू हो जाएगी, यानी कि रूट थ्री बाई टू और रूट थ्री बाई टू। तो अगर हमने सिर्फ साइन के सारे फंक्शंस और एंगल्स की, जो साइन के सारे एंगल्स की वैल्यू अगर हमने याद कर लिया तो हम कॉस की इजीली लर्न कर सकते हैं। और टेन क्या होता है हमारे पास, साइन अपॉन कॉस। तो अब जैसे इसको हम, अगर हमें साइन पता चल गया कॉस, तो हम टेन की वैल्यू साइन अपॉन कॉस से निकाल सकते हैं। जैसे टेन जीरो कितना हो जाएगा, sine zero divided by cos zero. अब साइन जीरो कितना है, जीरो, और कॉस जीरो कितना है, वन, तो जीरो अपॉन वन कितना होता है, जीरो ही होता है, तो इसलिए टेन जीरो हमारे पास जीरो आ गया।
इसी तरीके से sine thirty upon cos thirty अगर हम करेंगे, यानी कि one by two divided by root three by two, तो ये टू और टू तो कैंसिल हो जाएगा, तो हमारे पास आंसर कितना बचेगा, वन अपॉन रूट थ्री। तो ये किसकी वैल्यू आ जाएगी, टेन थर्टी की। तो इसी तरीके से हम इनको निकाल सकते हैं। और फिर जो ये वैल्यूज़ हैं कोसेक, सेक और कॉट, ये भी आपको पता है कि रिवर्स होता है। कोसेक किसका रिवर्स होता है, साइन का। तो वन अपॉन ज़ीरो अगर हम करते हैं तो हमारे पास कोसेक ज़ीरो आ जाएगा। अब वन अपॉन ज़ीरो आपको पता है ये नॉट डिफाइंड या इन्फिनिटी होता है, तो इसलिए नॉट डिफाइंड वैल्यू आ जाएगी। फिर वन अपॉन टू का रिवर्स क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा। तो इस तरीके से हम कोसेक की भी सारे एंगल्स की वैल्यूज़ लर्न कर सकते हैं। ऐसे ही फिर हमारे पास सेक हो जाएगा जो कॉस का उल्टा होता है, तो कॉस ज़ीरो जैसे वन है तो वन अपॉन वन तो वन ही होगा हमारे पास, इसका रिवर्स करेंगे तो वन ही आएगा। ऐसे ही अगर रूट थ्री बाई टू है कॉस थर्टी, तो इसका रिवर्स जब करेंगे तो टू अपॉन रूट थ्री। तो इस तरीके से सारी सेक की वैल्यूज़ भी हम फाइंड आउट कर सकते हैं। अब कॉट हमारे पास होता है जो टेन का रिवर्स हो जाएगा। अब टेन ज़ीरो कितना है हमारे पास, वन अपॉन ज़ीरो। अब one upon zero again not defined हो जाएगा तो नॉट डिफाइंड हो गया। ऐसे ही वन अपॉन रूट थ्री है, इसका रिवर्स क्या हो जाएगा, तो ये हो जाएगा अंडर रूट थ्री। तो इसी तरीके से हम टेन की भी सारी वैल्यूज़ जो है लर्न कर सकते हैं। तो अगर हम साइन के सारे एंगल्स की वैल्यूज़ लर्न कर लेते हैं तो हमारे पास कॉस, टेन, कोसेक, सेक और कॉट की हम इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं। अब हमें जो वैल्यू निकालनी है वो हमें निकालनी है, क्या वैल्यू हमें चाहिए है, तो हमें चाहिए है sine square thirty cos square forty five plus four into tan square thirty plus half into sine square ninety plus one by eight into cot square sixty. तो इसकी वैल्यू सिंपली हम पुट कर सकते हैं टेबल से। अब साइन थर्टी जैसे हमारे पास क्या है, वन बाई टू, लेकिन इसका स्क्वायर है तो वन बाई टू का whole square into cos forty five कितना है, वन अपॉन रूट टू। अब इसका भी स्क्वायर पूछा गया तो वन अपॉन रूट टू का स्क्वायर, दोनों को मल्टीप्लाई किया, plus four into tan square thirty, tan thirty कितना है, वन अपॉन रूट थ्री, तो इसका square one upon root three का square plus half into sine square ninety, sine ninety कितना है वन, तो वन का square plus one upon eight into cot square sixty. अब कॉट सिक्सटी कितना है वन अपॉन रूट थ्री, तो वन अपॉन रूट थ्री का स्क्वायर। तो जब इसको हमने सॉल्व किया तो ये कितना आ जाएगा one upon four into one by two plus four into one by three plus one by two into plus one by two, और फिर ये वाली टर्म क्या हो जाएगी plus one by eight into one by three. Simply फिर हमारे पास ये सॉल्व करने के बाद ये आ गया वन बाई एट, ये आ गया फोर बाई थ्री, ये आ गया वन बाई टू और ये आ गया वन बाई ट्वेंटी फोर। हमने इन सब का एलसीएम लिया, एलसीएम कितना आ गया हमारे पास ट्वेंटी फोर। अब एट की टेबल में ट्वेंटी फोर कितने पे जाता है थ्री पे, तो ऊपर वाली टर्म को भी हमने थ्री से मल्टीप्लाई किया तो थ्री इंटू वन थ्री आ गया प्लस थ्री की टेबल में ट्वेंटी फोर एट पे जाता है तो ऊपर वाली टर्म को एट से मल्टीप्लाई करेंगे, यानी कि four into eight thirty two plus two की टेबल में ट्वेंटी फोर बारह पे जाता है, ऊपर वाली टर्म को भी बारह से मल्टीप्लाई किया, यानी कि बारह इंटू वन ट्वेल्व ही रहा हमारे पास। और जो ये ट्वेंटी फोर है, ये ट्वेंटी फोर की टेबल में ट्वेंटी फोर वन पे जाता है तो ऊपर वाली टर्म को हमने वन से मल्टीप्लाई किया, यानी कि one into one is equal to one. तो जब हमने इन सब का टोटल किया तो हमारे पास आ जाता है forty eight into twenty four, और जब इसको हमने डिवाइड किया तो हमारे पास आंसर क्या आ जाएगा, टू। तो इस जो ये सारी टर्म जो थी हमारे पास, इसकी अगर हम वैल्यू की बात करें तो हमारे पास आंसर कितना आ जाता है, टू। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन को हम सॉल्व कर सकते हैं। तो आशा करते हैं कि आपको ये सोल्यूशन समझ में आएगा और वीडियो समझ में आई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।